बिना किसी ऐप के Instagram Par Full Photo Kaise Upload Karte Hain। मेरे पास एक फोटो है विराट कोहली का, ये फुल फोटो अपलोड नहीं हो रहा है, क्रॉप हो जाता है नीचे से ऊपर से। मैं आपको इसे अपलोड करके दिखाऊंगा बिना किसी ऐप के, फुल फोटो अपलोड हो जाएगा। इसके लिए आपको अपने मोबाइल की गैलरी को ओपन करना है और जो भी फुल फोटो आप अपलोड करना चाहते हैं उस फोटो को दोस्तों आपको इस तरह से ओपन कर लेना है। इसके बाद नीचे में दोस्तों आपको एडिट का बटन दिखाई देगा, नीचे में या ऊपर में आपको मिल जाएगा, आपको एडिट बटन पर क्लिक करना है। इस तरह से फोटो आपको दिखाई देगा। अब नीचे में दोस्तों आपको एक रोटेट का ऑप्शन मिलेगा, ये वाला आइकॉन दिखाई देगा, यहां पर रोटेट या फ्लेमिंग लिखा होगा, आपको इस बार एक बार टैप करना है। इसके बाद इस तरह से फोटो आ जाएगा। फोटो अगर टेढ़ा होगा तो आपको यहां पर एक रिस्टोर का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको एक बार टैप करना है तो फोटो सेंटर में आ जाएगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है, इस फोटो का एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट मैंने ले लिया, अगर आपको स्क्रीनशॉट नहीं लेना है तो एक दूसरी ट्रिक भी मैं आपको बता दूंगा। आपको अब यहां से बैक आ जाना है, instagram को ओपन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहां पर प्लस के बटन पर क्लिक करना है और जो हमने स्क्रीनशॉट लिया है उसी फोटो को आपको सिलेक्ट करना है और आपको अपने फिंगर से कुछ इस तरह से इसे यहां पर एडजस्ट कर लेना है। तो आप देखेंगे यहां पर फुल फोटो आ गया है, पहले ये फुल फोटो नहीं आ रहा था। अब यहां पर दोस्तों ऊपर नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद अगर आप इसमें फिल्टर लगाना चाहते हैं तो फिल्टर लगा दीजिए। इसके बाद फिर से आपको यहां पर नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। जिस तरह से हम Instagram पर फोटो अपलोड करते हैं सेम इसी तरह से यहां पर आपको फोटो को अपलोड कर देना है। तो आप देखेंगे बिना किसी ऐप के Instagram Par Full Photo अपलोड हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं फुल फोटो अपलोड हो गया है। लेकिन दोस्तों आप बिना स्क्रीनशॉट के फुल फोटो अपलोड करना चाहते हैं तो फिर दोस्तों आप ये वाला वीडियो जरूर देखना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर देना।